नमस्कार इस वक्त मैं अयुद्या में मशूर हूँ राम के प्रती जो आस्था है लोगों की वो इस वक्त हर जगा नजर आ रही है ऐसा नहीं था कि हम पटना से रास्ते से आते वक्त जब हमने पैदल चलते लोगों को दिखाया तो वो केवल राजधानी पटना या उसके आस रेइस वस्ताय क्या आई से सबसे पहले आपका नाम करना आपका मेरानाम हैं मेरा नाम हिमांसु सुख है घंडा करका हूं तो आप लोग क्या पैदली आए कि दिन लगे बारा दिन लगे और आप लोग तीनों लोग दोस्त हैं क्या है अच्छा तो यह कितना मुश्किल था सफर फोड़ा भी मुश्किल नहीं था अगया एक दम मज़ा है अपने जीवन को छणी मुवमेंट होता है वो मैं 10-15 दिनों पाइदल को रास्ते में दिक्कत परशानी कितनी बड़ी हो वाले का वर्दान रहता है क्या लोगों ने स्वागत भी किया आपका जितने वो थे बहुत समर्पित इसके लिए बहुत जूरदार स्वागत करते थे हर प्रकार फ्लप्ट कर लाइते देखिए आपको अपने त तो इस बात का चित्रन राम चैत्मानस में भी किया गया है कि रास्ते में मिलने वाले जो लोग थे वो दूसरों को भी संदेश भेजते थे और कहते थे कि राम से मेरी बात कहिए भग्मान राम को बताईए कि भईया मैं आप से मिला था मुझ पर विक्रपा कीजिए तो कुछ कर रहा हूं तो अगले दिन के मेरे इस्टे की भी वह सा खुट करने लगते थे बोलते थे कि यहां इतनी दूर चल लोगे वहाँ यह मेरे भाई के घर है यह मेरे अंकल के घर है आप वहां रूजएगा और उनको पहले से इल्टिरा करते थे बता देते थे और वह लोग पह कुछ भी लोगों ने हर जगह से जैसे अब कोई गरीब माता भी आया चाहे को किसी दुकांदार वाला या कोई ड्राइवर वाला यह देख रहा था कि मैं जा रहा हूं तो यथा सक्ति वह हमें सहयोग करते थे कि आप जाईएगा मेरे भी असिरवात मंगे और मेरे जगा प अच्छा यह अपने घर पे लगा रहा है हमारे घर पे यह द्वाज लगा हुआ था वहां से हम लोगों निकला कर इसे यहां तक लाया है प्रभुस राम की चर्वा म्यापित करने के लिए दर्शन हुए आप लोग है दूर से ही हुए होंगे अभी नहीं दर्शन नश्रीक अब दर्शन करने आए है और दर्शन के बाद ही जाएंगे तो यह भगवान राम के प्रतियास था और मैं आपको यह दिखाओं कि देखिए आयोध्या नगरी इसवक्त पूरी तरीके से राम में हो चुकी है राम की आस्ता में लीन हो चुकी है चारो तरफ आप देख सकते हैं किस तरीके से आयोध्या को नए स्वरूप में देखने का मौका मिल रहा है गलियों को खुब सूरत बना दिया गया है चारो तरफ लाइटिंग की विवस्था की गई है और इस वक्त आस्ता जो है वो उमरकर जो है अपना वेग दिखाती भी नजर आ रही है आस्ता का जो उबाल है वो इस वक्त जो है वो दिखाई दे रहा है तो ऐसे में कहा जा सकता है कि जो लोग दिल में भगवान राम को पाने की इच्छा लेकर चल रहे हैं रास्ते भर में उनका स्वा झाल झाल